Hey all it's boy Btech Commerce Wallah and यार आज की वीडियो थर्ड पार्ट का भी सेकंड पार्ट है। किसी को अगर समझ नहीं आया तो मैं शॉर्ट में समझा देता हूँ। फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको इन तीनों लैब्स के सॉल्यूशन प्रोवाइड किए थे, इन तीनों, ठीक है, सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेकंड पार्ट में मैंने आपको इन दोनों लैब्स के सॉल्यूशन प्रोवाइड किए थे और थर्ड पार्ट में जो फर्स्ट लैब है इसका सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आज इस पर्टिकुलर लैब का सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा, Challenge Lab का। ये लैब बहुत ही सिंपल है यार, डायलॉग फ्लो की है, इसलिए मैंने अभी तक करके भी नहीं देखी है, क्योंकि यार डायलॉग फ्लो की लैब्स बहुत सिंपल होती है, ठीक है। सिंपल बस आपको टास्क को फॉलो करना है, लैब कंप्लीट हो जाएगी। वीडियो को शुरू करते हैं, सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उन्हें चेकआउट कर लेना। बस एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना और अगर चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। सो चलिए सर, ये अपनी सेकंड लैब है, Challenge Lab, इस पर क्लिक करते हैं और मैं आपको समझाता हूँ कैसे करते हैं इसको जल्दी से। सो यार अगर आप क्विक लैब से देखेंगे तो इस पर्टिकुलर लैब में चार पांच टास्क हैं जो हम लोग को परफॉर्म करने हैं, बिना कोई टाइम वेस्ट करे लैब को स्टार्ट करते हैं और जल्दी से इसका सोल्यूशन प्रोवाइड करता हूँ। पहला टास्क क्या है, एज यूजुअल एजेंट को क्रिएट करना है, ठीक है। तो पासवर्ड कॉपी करेंगे, ओपन गो कंसोल पर क्लिक करना, इंटर करना, पेस्ट करना, इंटर करना, कंसोल आपका एक्टिवेट हो जाएगा। अब एजेंट क्रिएट करना है कहाँ पे, डायलॉग फ्लो में। तो ये जो सीएक्स वाली लिंक है कंसोल की, इस पर क्लिक करना, पेज ओपन हो जाएगा। और एजेंट का नेम ये रखना है, इसको कॉपी करेंगे, ध्यान से कॉपी करना, ठीक है, फुल स्टॉप कॉपी मत करना। और जो सीएल है इसमें, इसका मतलब Challenge Lab, ये चीज यहाँ पे लिखी है। डैशबोर्ड एक्टिवेट हो गया, कंसोल एक्टिवेट हो गया। अब डायलॉग फ्लो में क्या करना है, पहले तो आपको प्रोजेक्ट सेट करना होगा। तो अपना प्रोजेक्ट है ये जेसीपी जीरो फोर, यहीं पे आपका लिखा होगा, तो ये अपना प्रोजेक्ट है, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद वो पूछेगा कि डायलॉग फ्लो की एपीआई को इनेबल कर दें, तो इनेबल एपीआई पर क्लिक करना। एज सच यहाँ पे कुछ काम नहीं करना है हम लोग को, बेसिकली काम यहीं पे करना है। अब एजेंट क्रिएट करना होगा, एजेंट का नेम हम लोग कॉपी कर चुके थे, क्रिएट एजेंट पे जाना, नेम को पेस्ट करना। बस एक चीज ध्यान देना कि जो लोकेशन होगी एजेंट की वो ग्लोबल होगी, तो नीचे आके ग्लोबल को सिलेक्ट करना, फिर क्रिएट पर क्लिक कर देना। ये चीज यहाँ पे लिखी है, ठीक है। पहला टास्क अपना कंप्लीट हो जाएगा जैसे ही एजेंट क्रिएट होगा। तो यार एजेंट अपना क्रिएट हो गया है। अब पहले वाले टास्क को चेक माई प्रोग्रेस करा लेते हैं, डन। अब क्या करना है, ये हम लोग पहले भी कर चुके हैं, इस पर्टिकुलर लिंक को कॉपी करना, यहाँ पे जाना एजेंट में, व्यू ऑल एजेंट्स पर क्लिक करना, तीन डॉट्स पे क्लिक करना, रिस्टोर पे जाना, जो लिंक कॉपी करी थी उसको यहाँ पेस्ट करना, रिस्टोर पर क्लिक करना। एक काम हो गया। दूसरा काम क्या करना है, एजेंट सेटिंग में जाके इनेबल करना है क्लाउड लॉगिंग, पहले कर चुके हैं यार हम लोग, ये एजेंट रिस्टोर हो गया है। अब ये टैब फिर से ओपन होगा, एजेंट सेटिंग में जाना, जनरल में इनेबल क्लाउड लॉगिंग को सिलेक्ट करना, चेक इन करना, सेव पर क्लिक करना, ये काम हो जाएगा। वापस आना, सेकंड वाला टास्क भी अपना कंप्लीट हो गया है, इसको भी चेक में प्रोग्रेस करा लेते हैं, हो गया। अब सेकंड टास्क करने की जरूरत नहीं है, बेसिकली आपको बस टास्क फॉलो करने होते हैं Challenge Lab में डायलॉग फ्लो की। आप यहाँ से देख सकते हैं ये दोनों टास्क हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए। इस पेज को मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ तो आपको लैब से देख सकते हैं दो टास्क कंप्लीट हो गए ये दोनों। अब ये तीन बचे हैं। तीसरा टास्क है टेस्ट the agent, तो देखते हैं एजेंट वाला टास्क कौन सा है। सेकंड टास्क करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे स्टेटमेंट गिवन है जिनकी मदद से हम लोग एजेंट को टेस्ट करेंगे। तो यूजर वाले कमांड कॉपी करना, टेस्ट एजेंट पर जाना, जो आपने कॉपी किया था उसको पेस्ट करना, इंटर दबाना, पहला हो गया। अब रिस्पॉन्स में जो वहां लिखा था वो ये देगा, where do you want to pick up your car, जैसे कि इन्होंने यहाँ पे दिया है हम लोगों को, ठीक है। अब इन एल ए इसको कॉपी कर लेना, एक ही करना था बट आप कर सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पेस्ट करना, इंटर दबाना, फिर दूसरी जो लाइन है वो आउटपुट देगा, तो ऐसे ही चलता रहेगा, ठीक है। अब थर्ड टास्क में ये कर लिया हम लोगों ने। फोर्थ टास्क में क्या करना है, क्रिएट करना है टेस्ट केसेस, यही अपना काम है टेस्ट दी एजेंट वाला। तो ये दोनों को भी हम लोग को रन करना पड़ेगा। इस वाले स्टेटमेंट को कॉपी करना और अब इस वाले स्टेटमेंट को यहाँ पेस्ट करना, इंटर दबाना, पहला काम हो गया। ऐसे दूसरा स्टेटमेंट है, इसको भी कॉपी करेंगे, कार तक कॉमा कॉपी मत करना, पेस्ट करना, इंटर करना, इसका भी आउटपुट आ गया, ठीक है। तो जो अपना ये वाला टास्क है ये भी कंप्लीट हो गया है। चेक में प्रोग्रेस करा लेते हैं, I hope so हो गया। अब ये अपना फिफ्थ टास्क है, इसमें क्या करना है, मैनेज वर्जन में जाना है, इन्वायरमेंट में स्टेबल, हाँ ये हम लोग पहले कर चुके हैं, इस वाले नेम कॉपी करेंगे और यहाँ पे आना, मैनेज में जाना, नीचे आना, ये वर्जन है आपका, इस पर क्लिक करना, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। Then ये डिफॉल्ट स्टार्ट फ्लो, इस पर क्लिक करना, क्रिएट पर जाना, जो नेम कॉपी किया पेस्ट करना, सेव पर जाना, वर्जन सेव सक्सेसफुली ये लिख के आ गया। अब इस पर क्लिक करके देख लेते हैं, क्योंकि ये पिछली बार भी हम लोगों ने किया था, अभी रेडी नहीं है, जैसे रेडी होगा फिर उसके बाद हम लोग क्या करना है देख लेते हैं। इन्वायरमेंट में स्टेबल क्रिएट करना है तो इसका नेम कॉपी करेंगे स्टेबल का, कॉमा कॉपी मत करना, डिस्क्रिप्शन ऐड करना है, फिर टेस्ट केसेस में जाके फिर से रन करना है, ठीक है, समझ गए। पहले वेट करते हैं इसके रेडी हो जाने का, ये रेडी हो गया है। अब इन्वायरमेंट्स में जाएंगे, क्रिएट पर क्लिक करना, जो नेम कॉपी किया था पेस्ट करना, डिस्क्रिप्शन ऐड करो, ठीक है, ना करो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। वर्जन में जाके हैप्पी पाथ ओनली, जो वर्जन अभी क्रिएट किया है उसको सेलेक्ट करेंगे, फिर सेव पर क्लिक करना, इन्वायरमेंट सेव सक्सेसफुली लिख के आ गया, ये काम अपना हो गया। आप तीसरा लाइन में ये लिखा था टेस्ट केसेस में जाके फिर से रन करना है, तो ये अपने टेस्ट केसेस थे, इनको कॉपी करना, पहले वाले को टेस्ट एजेंट को सेलेक्ट करना। आप इन्वायरमेंट में स्टेबल जो उन्होंने जस्ट अभी क्रिएट किया है उसको सेलेक्ट करेंगे, पहले वाले को रन करना, इंटर दबाना, इसका आउटपुट जनरेट होगा। ऐसे ही आपको दूसरे वाले के साथ भी करना है, इसको भी कॉपी करेंगे, ये आउटपुट जनरेट हुआ है, पेस्ट करना, इंटर करना, इसका भी सेम आउटपुट जनरेट होगा। ये काम हो गया। जो फोर्थ वाला टास्क था अपना ये भी कंप्लीट हो गया है, चेक माई प्रोग्रेस करा लेते हैं, डन। अब सिक्स टास्क आपको करना नहीं है, ये यहाँ से पता चल रहा है यार, ठीक है। न्यू वर्जन हो गया, सिक्स है सेटअप है फोन नंबर, तो नीचे आना, ये है फोन नंबर वाला, इसमें मैनेज में इंटीग्रेशन में जाना है, हाँ ठीक है, ये भी एक बार कर चुके हैं, पिछले लैब में ये था। तो ये मैनेज में आप नीचे आइएगा, इंटीग्रेशन में इस पर क्लिक करना, इस पेज को कट कर देता हूँ, मैनेज में जाना, फोन नंबर में क्रिएट न्यू पर जाना, कंट्री कोड में एक ही होगा उसको सेलेक्ट करना, रिक्वेस्ट पे जाना, फिर यहाँ पे तीनों नंबर्स में से कोई भी सेलेक्ट कर लो, आपकी मर्जी, ठीक है। डिस्प्ले नेम में मैं सब्सक्राइब लिख देता हूँ, तो कुछ भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी। फिर सेव पर क्लिक करना, अपना लास्ट टास्क भी कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे शो हो गया, ठीक है। अब वापस आते हैं, इसको भी चेक में प्रोग्रेस करा लेते हैं, हो गया। तो यार ये अपनी चैनल लैब थी, सिंपल सी डायलॉग फ्लो की लैब बहुत ही सिंपल होती है, ऊपर जाके एक बार चेक कर लेना सब में चेक में प्रोग्रेस कराया कि नहीं। तो लैब अपनी कंप्लीट हो गई, लैब को एंड करते हैं। जैसे ही आप लैब को एंड करके वापस आएंगे आपको इस पर लैब के नेम के बगल में ग्रीन टिक्स होगा इस तरह। तो अपनी दोनों लैब हो गई है। अब बस फोर्थ पार्ट में बनाऊंगा, आज शाम तक वो भी आ जाएगा, जिसमें बाकी दोनों लैब्स का भी सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो यार अपनी चैनल लैब का सोल्यूशन था, I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो लाइक करना, चैनल पर नया हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं।